आज विश्व पर्यावरण दिवस है और इस दिवस को मनाने की घोषणा संयुक्त राष्ट्र ने पर्यावरण के प्रति वैश्विक स्तर पर जागृति लाने के लिए सन 1972 में की थी। मतलब 1972 से इसको घोषित किया गया और 5 जून 1974 को पहला विश्व पर्यावरण दिवस मनाया गया था। यानी पहला पर्यावरण दिवस या विश्व पर्यावरण दिवस कब मनाया गया था? 5 जून 1974 को पहला वर्ल्ड इन्वायरमेंट डे मनाया गया था। यदि पूछा जाए कि विश्व पर्यावरण दिवस का सबसे पहला स्लोगन क्या था, अगर सबसे पहले स्लोगन की बात की जाए या थीम की बात की जाए तो वर्ष 1974 में पहली बार केवल एक पृथ्वी या कह लीजिए कि ओनली वन अर्थ थीम को लेकर के विश्व पर्यावरण दिवस मनाया गया था या इस स्लोगन पर विश्व पर्यावरण दिवस मनाया गया था। यदि पूछा जाए कि प्रथम विश्व पर्यावरण सम्मेलन कहाँ हुआ था, सम्मेलन कहाँ हुआ था ये पूछा जाए प्रथम वाला, तो पहली बार संयुक्त राष्ट्र संघ द्वारा विश्व पर्यावरण दिवस मनाने की शुरुआत स्वीडन की राजधानी स्टॉकहोम में हुई। कहाँ हुआ? स्वीडन की राजधानी स्टॉकहोम में हुआ था और यहाँ 1972 में पहली बार पर्यावरण सम्मेलन आयोजित किया गया था, जिसमें लगभग 119 देशों ने भाग लिया था। यदि पूछा जाए कि विश्व पर्यावरण दिवस का उद्देश्य क्या है, तो लोगों को हमारे पर्यावरण की रक्षा के लिए प्रेरित करना, पर्यावरण की सुरक्षा के प्रति जागरूक करना और सचेत करने के उद्देश्य से ही हर साल 5 जून को विश्व पर्यावरण दिवस मनाया जाता है। हर साल विश्व पर्यावरण दिवस को मनाने के लिए एक थीम रखी जाती है, एक स्लोगन रखा जाता है, जिसके आधार पर ही इस दिन को मनाया जाता है। अब यदि आपसे पूछा जाए कि विश्व पर्यावरण दिवस 2021 की थीम क्या है, तो बताएंगे कि साल 2021 के विश्व पर्यावरण दिवस की थीम इकोसिस्टम रेस्टोरेशन है। इकोसिस्टम रेस्टोरेशन है, जिसमें क्षतिग्रस्त या नष्ट हो चुके पारिस्थितिक तंत्र को बेहतर बनाने में सहयोग देना, नाजुक दौर से गुजर रहे पारिस्थितिक तंत्र का संरक्षण करना आदि शामिल हैं। आप सभी लोगों ने देखा कि कैसे हम कोरोना की दूसरी लहर में ऑक्सीजन के लिए दर दर भटके ताकि अपनों को बचा सकें, लेकिन हम पेड़ों की कटाई करते समय ये भूल जाते हैं कि ये पेड़ ही हमें ऑक्सीजन देते हैं। ऐसे में हमारे पर्यावरण के प्रति लोगों को जागरूक होने की जरूरत है। इसी उद्देश्य से हर साल 5 जून को विश्व पर्यावरण दिवस मनाया जाता है। तो आइए हम सभी लोग शपथ लें कि पर्यावरण की रक्षा करेंगे, इसकी सुरक्षा करेंगे। इसी के साथ धन्यवाद।